हेलो इस्टुएंट्स आई एम शिवम साहू आज जो हम बात करने वाले है एक्साइस 5.6 कोशन नमबर 7 ओके यहाँ पर कोशन नमबर 7 में फाइनली क्या फाइंड आउट करना है फाइंड डिवाइबाइब डिएक्स तो आपको जो यहाँ पर फाइंड आउट करना है वो क्य इसके लिए सॉल्व करूंगा आपको यहाँ पर देखा जाए आपको एक्स इक्वाल टु यह गिवन है साइन क्यूब टी आपको उनमें रूट कॉस्ट टू टी ओके इस तरीके सा आपको यह कोशन गिवन है ओके एक्स के फौंग में अब देखेगा अब यहाँ पर आपक लोग लेना होगा तो लोग साइन क्यूब थिटा टी अपोन में हो जाएगा रूट कॉस्ट टू टी तो इस तरीके सा आपने लोग दोनों तरफ ले लिया है तो यहाँ पर होगा लोग एक्स इस इक्वाल टू अब आप देखेगा लोग एम अपोन एन की प्रॉपर्टी यहाँ पर दिखरी है तो लोग एम अपोन एन का होगा लोग एम मायनस लोग इन तो log n मतलब root cos 2t इस तरीके से आपका identity apply होगी यहाँ पर फिर आप देखेंगा log x is equal to यहाँ पर भी एक identity दिखरी है log m की power n तो n log m हो जाता है n जो रहेगा वो आगया जाता है मतलब 3 जो रहेगा वो आगया जाता है मतलब हो जाएगा 3 log sin t इस तरीके से आपने लगाया फिर आप यहाँ पर भी देखोगे log m की power n यह root का मतलब क्या है 1 by 2 तो 1 by 2 जो रहेगा वो आगया जाएगा तो 1 by 2 log cos 2t तो इस तरीके से आपने यहाँ पर identity लगा के question को सही तरीके से बना किया है अब यहाँ पर इसका क्या करेंगे अपन लोग यहाँ पर differentiate करेंगे तो यहाँ पर समझ लिए गा differentiate किस तरीके से आपने इसको करते हैं तो log x का differentiation होगा 1 by x then x का differentiation होगा dx upon dt is equal to आप देखेंगे 3 is a constant then log x का differentiation होगा 1 upon में sin t then sin t का differentiation होगा cos t फिर आप देखेंगे minus 1 upon 2 log x का differentiation वापिस सिखा हो जाएगा 1 upon में cos 2 t then cos 2 t का differentiation जो होगा वो क्या होगा minus sin 2 t then आपने cos का differentiation कर दिया अब इस theta का differentiation करना है theta मतलब 2 t का 2 t का differentiation क्या होगा 2 तो इस तरीके से आपने यहाँ पर differentiate कर दिया है तो यहाँ पर आप दिखेंगा 1 by x dx upon में dt is equal to 3 cos upon sin क्या होगा cos t then फिर 2 से 2 cancel out हुआ minus minus plus होगा sin upon cos क्या हो जाएगा यहाँ पर 10 to t तो आप दिखेंगा finally आपका चो dx upon dt जो आएगा वो कैसे आएगा x यहाँ पर cross multiply तो x box में 3 cos t plus यहाँ पर हो जाएगा 10 to t तो यहाँ पर आप दिखेंगा dx upon dt is equal to x तो x की value क्या है आपकी sin cubed upon root cos to t तो यहाँ पर आप दिखेंगा sin cubed upon में जो है वो क्या है root cos to t तो इस तरीके से आपका finally जो dx upon dt आएगा वो इस तरीके से find out होगा तो यहाँ पर अपने dx upon dt की value आ चुकी है अब अपन बात करते हैं किसके लिए y के form के लिए dy by dt find out करेंगे तो यहाँ पर आप देखेगा आपका जो यहाँ पर y given है वो आपको y given है cos qt upon आपको given है root cos 2t इस तरीके से आपको यहाँ पर y की value given है यहाँ पर अपन dy by dt find करेंगे तो इस y को differentiate करेंगे with respect to t तो यहाँ पर आप देखेगा अभी respect to t ना करते हुए यहाँ पर taking log both the side यही करेंगे दोनों तरफ तो यहाँ पर आप देखेगा taking log both side taking log both side तो आप देखेगा dy by dt log ले रहे हैं तो यहाँ पर हो जाएगा log y is equal to log box में cos cube t upon में हो जाएगा root के अंदर cos to t okay same as t इसे के इस ही चलने देना आपको यहाँ पर अब देखेगा यहाँ पर हो रहा है log y is equal to आपको एक identity देखेगी log m upon n की log m upon n की अधर log m minus log n तो यहाँ पर हो जाएगा log m मतलब cos cube t minus log n तो log n जो है वो क्या है root cos to t इस तरीके साब आपने log m minus log n कर लिया है अब आप देखेगे यहाँ पर log y is equal to 1 अब आपको यहाँ पर भी एक identity देख रही है log m की power n मतलब यह 3 चुरा है तो 1 by 2 आपिस आगे तो 1 by 2 log यहाँ पर जो होगा वो क्या होगा cos to t तो इस तरीके साब आपने identity लगा कर question को पुरा eliminate कर दिया है फिर अब आपको यहाँ पर इसका differentiate करना होगा तो यहाँ पर आप इसका differentiate करते हैं तो आप समझे का differentiate किस तरीके से होगा तो log y का differentiate होगा 1 by y then y का differentiation होगा dy by dt तो इस तरीके साब आपने differentiate करा then आप तेखिएंगे 3 log x का differentiation क्या होगा 1 upon x तो log cos t का differentiation 1 upon में cos t then cos का approximation करना है तो minus sine t then minus 1 upon 2 फिर log x का opposite differentiation then क्या हो जाएगा 1 upon में cos 2t then cos 2t का differentiation क्या होगा minus sine 2t then 2t का differentiation क्या हो जाएगा 2 तो इस तरीके साफ आपने differentiate कर दिया है अब आप देखेंगा यहाँ पर आप देखोगे 1 by y divided by dt is equal to minus यह minus में रहेगा 3 sin upon cos क्या हो जाएगा यहाँ पर 10t तो इस तरीके साफ आपने देखा तो यह किता हागा minus 3 10t और फिर यहाँ पर देखें यह भी साफ multiply में तो यहाँ पर 2 से 2 cancel out minus minus plus होगा then आप देखें sign upon cos क्या हो जाएगा यहाँ पर 10 2t फिर आप देखें आपका जो finally divided by dt जो find out होगा वो आपका होगा यहाँ पर y इधर multiply होगा और box में minus 3 10t plus जो रहाएगा वो किता रहाएगा 10 2t तो यहाँ पर आप देखेंगा divided by dt जो find out होगा वो होगा y तो y की value क्या है आपकी यहाँ पर समझे y की value हो क्या है cos cube t upon root cos 2t तो यहाँ पर आप लिख दीजिए y की जो value हो क्या है cos cube t upon root cos 2t और फिर box में जो आपका चलता है minus 3 10t plus 10 2t तो इस तरीके से आपने देखा तो आपका dx upon dt भी find हो चुका है और dy by dt भी find हो चुका है अब देखेंगे अब आपको जो finally find out करना है वो क्या find out करना है dy by dx तो आपको dy by dx find out करने के लिए dy को उपर लिखना होगा dy by dt को उपर लिखना होगा और dx by dt को उपर लिखना होगा तो यहाँ पर थोड़ी से lengthy process है तो आपको ज्यान से समझना होगा तो यहाँ पर ज्यान से समझेगा dy by dt को उपर लिखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए यहां पर क्या होगा डिवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवा वो आपको क्या given है यहां पर minus 310t plus 10 to t minus 310t plus 10 to t इस तरीके साथ आपने देखा तो आपने dy by dt की value put up कर दी है अब आप देखें whole upon में आप देखें देखेंगे dx upon dt की value put करना है तो dx upon dt की value क्या है आप देखेंगे sin3t upon में cos2t sin3t upon में root upon में root क्या है cos2t upon में root cos2t then box में आप देखेंगे जगा क्या लिखा हुआ है यहां पर 340 plus 10 to t 340 plus 10 to t ओके तो 340 plus 10 to t तो इस तरीके साथ आपने यहां पर dy by dt upon में dx upon dt की value put up कर दी है अब यहां पर आप देखेंगे root cos2t से root cos2t पुरा क्या हो गया cancel out हो चुका है तो आप देखेंगे वो dt से dt cancel out तो आपने देखा dy by and dx की जो finally value आप क्या आई है वो क्या आई है आपकी cos3t और box में यहां पर minus 310t plus 10 to t ok then आप देखेंगे finally upon में यहां पर आई है sin3t sin3t और box में 34t plus यहां पर आया है 10 to t तो इस तरीके से आपने देखा आपने dy by dt finally find out कर दिया है पर आपको यहां पर reducing करना हो का जब तक यह पूरा reduce ना हो ओके तो यहां पर इसे किस तरीके से करेंगे देखते जाहिएगा dy by dx is equal to आप देखेंगे cos3t minus 3 यदि यह पूरा 10 के पूर्म में तो इस quad को भी 10 के पूर्म में convert करिए तो minus 310t plus 10 to t box close whole upon में आप देखेंगे sin3t यह हो जाएगा 3 कौर्टी को लगपन लिख देगे 1 upon 10 t plus आप देखेंगे 10 to t इस तरीके साथ आपका यहां पर upon में लिख दिया है अब आप देखेंगे यहां पर dy by dx is equal to cos3t upon sin3t फिर यहां पर आप देखेंगे यहां पर जो होगा वह उपर जो है माइनस 3 10 t plus 10 2 t 10 2 t whole upon में आप देखेंगे यहां पर जब आप LCM लेकर 10 t तो 10 2 जो रहेगा वह सबसे उपर चले जाएगा तो इसका मतलब यहां पर 3 plus 10 t का 2 10 2 t तो 10 2 t 10 t और 10 t जो है सबसे उपर चले जाएगा तो यहां पर आप 10 t आपका लिख सकते हैं तो इस तरीके से आपने लिख दिया है फिर आप देखेंगा यहां पर dy by dx is equal to a cos upon sign क्या हो जाएगा Quad तो यहां पर Quad cube t और फिर आपका 10 t चल रहा तो यहां पर 10 t साथ में फिर ब्रेक बॉक्स में आप देखेंगे यहां पर यह क्या लिखा हुआ है आप देखेंगे यहां पर value आप पुट कर सकते हैं तो 10 2 t की value क्या होती है आपकी जो आइडेंटिटी होती है क्या होदा है 2 10 T upon 1 minus 10 square T तो इस तरीके से आपको identity यहाँ पर put up करना होगी फिर upon में आप देखेंगे वापिस से 2 plus 10 2 T वापिस से 2 10 T upon में आप देखेंगे 1 minus 10 square T और साथ में यह लिखा हुआ 10 T तो same as it is आपको यह ऐसा कि ऐसा लिखना होगा फिर यहाँ पर आप देखेंगे dy by dx is equal to 10 cube T पूरा convert कर रहे हैं 10 के पॉर्म में cube को क्या लिखने है 1 upon 10 cube T फिर यहाँ पर 10 T आपका चल रहा है फिर आप देखेंगा यहाँ पर यहाँ पर जब LCM लेंगे तो यहाँ पर LCM लेंगे तो क्या आएगा इसके नीचे कुछ नहीं है मतलब 1 तो 1-10 square T आपका LCM आएगा तो minus 310 T में आपका multiply हो जाएगा 1-10 square T का और यहाँ पर plus क्या चल रहा है 210 T तो इस तरीके साब को यहाँ पर करना होगा फिर आप यहाँ पर देखेंगा यहाँ पर भी आप देखें तो 3 LCM लेना होगा तो यहाँ पर भी 1 और इसका LCM आएगा वो कितना हैगा 1-10 square T फिर 1-10 square T का का में multiply हो जाएगा इस 3 में तो 3 में multiply 1-10 square T का हो जाएगा प्लस आप देखेंगे 210 T 10 T ऐसा कि इसा बच जाएगा क्या बच जाएगा 210 T and 10 T यहाँ पर आप दीख सकते हैं 210 T और यहाँ पर 10 T तो मतलब 210 square T यह इस तरीके से हो जाएगा तो आपने देखा यहाँ पर 1-10 square 1-10 square 1-10 square cancel 1-10 से 1-10 यहाँ पर cancel तो dy by dx आपने देखा जो आपका आया है नीचे 3 थे तो यहाँ पर 1 by 10 square T हो चुका है यहाँ पर पिर आप देखेंगे box में यहाँ पर minus 3 into 1 minus 3 10 T पिर आप देखें minus 3 into minus यह क्या हो जाएगा plus 3 10 cube T पिर आप देखेंगे plus यहाँ पर क्या हो जाएगा 210 T then फिर whole upon में आप देखेंगा यहां पर दिखा हुआ 3 बंजा 3 3 इंटू 10 स्क्वेर 3 10 स्क्वेर T फिर आप देखेंगे प्लस 2 10 स्क्वेर T तो इस तरीके से आपने यहां पर को मल्टिप्लाइ बॉक्सिंग बॉक्स का कर दिया है तो आप यहां पर देखेंगे दिवाई बर दिएक जो आपका आ रहा है वो आएगा 1 माइनस 10 स्क्वेर T फिर बॉक्स में आप देखेंगे यहां पर माइनस आप इसको लिख दीजे पिले 3 10 क्यूग टी देन 3 10 टी 2 10 टी माइनस प्लस माइनस 3 minus 2 किता हो जाएगा 1 बड़े का आगे माइनस तो यहां पर हो जाएगा minus 10 T ओके होल अपोन में आप देखेंगे वापिस से यहां पर 3 minus 3 10 square 2 10 square minus plus minus 3 10 square 2 10 square रगा 1 10 square बचा बड़े का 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 minus तो minus 10 square T तो इस तरीके से आपने solve कर दिया है इसको अब देखेगा इसके आगे किस तरीके से यहाँ पर question को होगा तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर किब आप dy by dx find out करोगे तो dy by dx is equal to आप देख रहे हो यहाँ पर कि उपर से 10 common आ रहा है तो मैं उपर से 10 को मन लूँगा तो 10 t हो गया और नीचे क्या चल रहा है 10 square t चल रहा है तो ऊपर आपका क्या बच्चा है कि 3 10 square 3 10 square t minus 1 क्या बच्चा है कि 3 10 square t minus 1 then whole account में आप देखोगे आपका जो चल रहा हो क्या चल रहा है 3 minus 10 square 3 minus 10 square t तो यहां पर आप लिखतीजिए 3 minus 10 square t 1 10 से 1 10 और cancel out हुआ तो यहां पर आप देखेगा dy by dx जो आपका आया है वो आ जाएगा 1 upon में 10 t और फिर यहां पर box में 3 10 square t minus 1 whole upon में आप देखोगे 3 minus 10 square t फिर आप देखेगा dy by dx is equal to 10 upon में तो नीचे multiply करवा दीजिए तो 3 10 square t minus 1 upon में 3 10 t 3 10 t minus 10 t into this तो यह हो जाएगा 10 cube t फिर आप देखेगे यह एक identity दिखरी है जिसे मैं यहां पर identity लिखे देता हूँ जिसे 10 3 theta की फोर्मुला होता है 3 10 theta minus 10 cube theta upon में होता है 1 minus 3 10 square theta तो आप देखेगे आपके 10 3 theta की identity होती है 3 10 theta minus 10 cube theta upon में 1 minus 3 10 square theta तो 3 10 theta minus 10 cube theta upon में 1 minus 3 10 square theta तो आपको उपर से minus common लेना होगा तो dy by dx is equal to minus common लिया तो 1 हो जाएगा प्लस में minus 3 10 square t तो फिर होल आप उन में आप देखोगे 3 10 t minus 10 cube t तो dy by dx is equal to आप देखेगे minus तो आप देखेगे फोर्मुला देख रहा है 3 10 theta minus 10 cube theta upon में 1 minus 3 10 square theta पर यह उल्टा लिखा हुआ है और यह formula 3 10 3 theta का है तो इसलिए इसका यह हो जाएगा 1 upon 10 3 theta का हो जाएगा formula तो dy by dx जो आपका finally find out होगा वो होगा minus 1 upon 10 होता है आपका quad तो यहापे quad 3 theta तो इस तरीके से जो आपका finally find होगा dy by dx वो क्या होगा minus quad 3 theta okay so here our question number 7 is completed thank you okay